नमस्कार, मैं हूं मनीष शर्मा और आप देख रहे हैं NDTV Rajasthan. तो राजस्थान में आखिरकार जिस चीज का इंतजार था उसने स्वरूप ले लिया है और वो है भजनलाल सरकार का मंत्रिमंडल। 22 मंत्रियों ने शपथ ली है और अब मुख्यमंत्री और दोनों उप मुख्यमंत्रियों को मिलाएं तो 25 चेहरों के साथ में भजनलाल सरकार की टीम बन गई है। शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राज्यपाल कलराज मिश्र ने नए <clears throat> मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। 22 जो विधायक थे उन्होंने कुल मिलाकर शपथ ली। इसमें 12 कैबिनेट मंत्री थे और 5 स्वतंत्र प्रभार और शेष जिन्हें राज्य मंत्री बनाया गया है। तो पूरी तरह से जो कयास लगाए जा रहे थे उनके उलट इस बार भी भजनलाल सरकार में जो मंत्रिमंडल मिला वो भी चौंकाने वाला रहा। 25 मंत्रियों में से अब जो कुल मिलाकर मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्रियों समेत 25 नाम इसमें जो उनके मंत्रिमंडल परिषद में अब हैं, उस पूरी प्रदेश की मंत्रिपरिषद में से 25 में से 20 खुद मुख्यमंत्री समेत और उप मुख्यमंत्रियों समेत पहली बार कमान संभाल रहे हैं प्रदेश में मंत्रालयों की। तो एक तरह से कहें कि 2024 लोकसभा चुनाव से पहले BJP ने एक नया नेतृत्व खड़ा कर दिया है राजस्थान में और पैटर्न वही है जिस तरह से मध्य प्रदेश और गुजरात की तर्ज पर एक ऐसी सरकार खड़ा करने का, एक ऐसा नेतृत्व खड़ा करने का कवायद है BJP की तरफ से जो लंबी हो, जो करीब करीब 2-3 चुनाव तक टिकी रहे, ऐसी सरकार बनाने की कोशिश है BJP आला कमान की। और उसी कड़ी में ये टीम भजनलाल राजस्थान में दिखाई पड़ रही है। 25 चेहरों की मंत्रिपरिषद है जिसमें से 20 पहली बार राजस्थान में कमान संभालेंगे। चेहरे बड़े तमाम हैं, हालांकि फर्स्ट टाइमर्स जो है उनके बहुतायत है, उनकी संख्या ज़्यादा है। महिलाओं के नाम पे हालांकि BJP में सिर्फ दो, इस टीम में, भजनलाल टीम में दो महिला चेहरे होंगे, खुद डेप्यूटी सीएम दिया कुमारी और डॉक्टर मंजू बाघमार जो ऐसी कैटेगरी से आती हैं और जायल से चुनाव जीत कर आई हैं। तो इस तरह से 3 राजपूत हैं, 2 ब्राह्मण चेहरे, सबसे ज्यादा जाट चेहरों के, जाट जाति से 4 मंत्री बनाए गए हैं। तो कुल मिलाकर ओबीसी पर खासा जोर रहा है, हालांकि एससी और एसटी को भी साधती हुई दिखी है और एक तरह से पूरा जातीय कॉम्बिनेशन है। तो हमारे साथ अलग-अलग मेहमान इस अगले आधे घंटे चर्चा के लिए मौजूद होंगे। भरत मेघवाल कांग्रेस से हमारे साथ जुड़ चुके हैं और सुरेंद्र जी BJP से होंगे। श्याम सुंदर शर्मा जी हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार इस वक्त पे मौजूद है। तीनों का स्वागत आपका। और श्याम जी लगातार जुड़े हुए मंत्रिमंडल को लेकर हर चर्चा में शरीक रहे हमारे साथ इससे पहले भी। पहला सवाल आ, मेरा भरत आपसे है। एक नया मंत्रिमंडल, नया मंत्रिपरिषद राजस्थान को मिल गया है, नया नेतृत्व खड़ा किया है BJP ने एक नई सरकार में, कहें कि नए साल पे नई सरकार और नया नेतृत्व है। खुशी तो आपको भी होनी चाहिए कि अब एक नया नेतृत्व राजस्थान में होगा और जनता के सामने एक नई सरकार होगी।
निश्चित तौर पर देखिए, राजस्थान की जनता और संपूर्ण विपक्ष भी तीन दिसंबर के बाद जब से परिणाम आए थे उसके बाद पंद्रह तारीख को शपथ ली और ये टक्की लगाए बैठे थे कि जल्दी से मंत्रिमंडल का विस्तार हो, कि जो भी राजस्थान की जनता थी वो कई चीजों से प्रभावित थी, चाहे वो योजनाएं हो या कुछ और हो। तो पहली बार हमें राजस्थान में देखने को मिला कि 27 दिन बाद मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ, जो काफी लंबा समय था। लेकिन उसके बाद चलिए ठीक है, देर आए सवेर आए, आज मंत्रिमंडल का विस्तार हो गया।
हम्म।
और सबसे बड़ी चीज देखिए, देखने को अब ये मिलेगी कि, कि इनकी कैबिनेट की जो बैठक है वो कितनी जल्द ये लेकर आते हैं और उनमें किन प्रस्तावों के ऊपर मोहर लगाते हैं। क्योंकि 2018 में जब कांग्रेस की सरकार बनी थी, 11 दिसंबर को परिणाम आने के बाद 17 दिसंबर को शपथ ली और 29 दिसंबर को जो पहली कैबिनेट की बैठक थी उसमें हमने हमारा जो मैनिफेस्टो था उस मैनिफेस्टो को एक सरकारी दस्तावेज बनाया और उसके अंदर जो वादे किए गए थे जनता से, उन वादों को धरातल पर लाने का काम किया।
जी।
चाहे निकाय चुनाव में न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता को कम करने की बात रही हो, किसानों के कर्ज माफी की बात हुई हो, वो सब था।
हम्म। नहीं, वो तो अब मंत्रिमंडल कैबिनेट की बैठक होगी तब देखा जाएगा पहली कैबिनेट में क्या होता है। हालांकि उससे पहले भी भजनलाल शर्मा ने जो BJP ने वादे किए थे, चाहे वो साढ़े चार सौ में सिलेंडर हो और क्राइम पर कंट्रोल हो, करीब दस हजार अपराधियों को बताया जा रहा है कि पकड़ लिया गया है जो एंटी गैंगस्टर टास्क फोर्स बनी है। मेरा सवाल आपसे ये है कि जो ये कैबिनेट बनी है और मंत्रिमंडल बनकर सामने आया है, आप बड़ा आरोप लगा रहे थे BJP पर पूरे चुनाव में, राहुल गांधी ने जगह जगह रैलियां की और तमाम बड़ा आरोप ओबीसी को लेकर था, लेकिन BJP ने उन सबको काउंटर करने के लिए सभी जातियों और वर्गों को अब तरजीह दे दी अपनी कैबिनेट में और मंत्रिमंडल में।
नहीं नहीं देखिए,
आपके लिए कुछ छोड़ा नहीं अब किसी तरह के आरोप जातिगत आधार पर तो आप कम से कम लगा नहीं सकते हैं आप।
आप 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 इस बात से तो सहमत हैं कि राहुल गांधी जी ने जिस मुद्दे को संसद में उठाया था, जातिगत जो भी जनगणना थी या ओबीसी का मुद्दा था, वो हमें मध्य प्रदेश में भी देखने को मिला और वो राजस्थान में भी देखने को मिला।
हम्म। हम्म।
यानी कि जो बात हमने रखी उसको भारतीय जनता पार्टी ने स्वीकार किया है कि हाँ ओबीसी को प्रतिनिधित्व देना पड़ेगा। लेकिन दूसरी तरफ आप देखिए, महिलाओं के लिए भी जो बात की जाती है, इसमें मात्र एक महिला को कैबिनेट जो इनका मंत्रिपरिषद था उसमें जगह मिली है, जिसमें कैबिनेट मंत्री का तो दर्जा नहीं मिला, राज्य मंत्री का दर्जा।
नहीं, खुद दिया कुमारी भी हैं उसमें, क्या वो मंत्रिमंडल में दो महिलाएं हैं अब?
देखिए, दिया कुमारी जी उप मुख्य, बिल्कुल उप मुख्यमंत्री है दिया कुमारी जी, लेकिन तरीके से जिस तरीके से राजस्थान में कांग्रेस की सरकार ने महिलाओं को समुचित प्रतिनिधित्व दिया, उस तरीके से हमें एक उम्मीद थी कि भारतीय जनता पार्टी महिलाओं के उत्थान की, उनके अग्रणी विकास की बात करती, तो शायद एक दो नाम और हमें देखने को इसमें मिल सकते थे।
अरे भाई वो भी कैबिनेट मंत्री के बराबर ही होता है। जी। हम्म।
लेकिन अब देखिए आज विस्तार हुआ, इसके बाद किस तरह का इनको पोर्टफोलियो दिया जाता है, किस तरीके से ये अपने काम को आगे बढ़ाते हैं, वो भविष्य की गर्त में।
हम्म।
लेकिन विपक्ष के नाते जहां जहां भारतीय जनता पार्टी अपने वादों से, अपनी उम्मीदों से खरा नहीं उतरेगी, वहां पे हम पूरी तरीके से पुरजोर विरोध करेंगे।
हम्म। नहीं, बिल्कुल, वो वो उसके लिए आपको जनता ने वाकई विपक्ष में बिठाया भी इसीलिए कि आप अच्छा विपक्ष साबित हो और BJP ही नहीं बल्कि जनता नहीं, सिर्फ मीडिया की भी निगाह रहेगी और पूरे आठ करोड़ जनता की भी निगाह होगी आपके पास कि आप कितना अच्छा विपक्ष बन पाते हैं, क्योंकि लोकतंत्र में कोई भी मंच हो, एक अच्छे विपक्ष की ज़रूरत तो हमेशा होती ही है कि एस्टेब्लिशमेंट को हमेशा चेक्स एंड बैलेंस रखा जाए और उसको एक तरह से लगाम रहे जनता की उस पर।
माननीय
अब BJP के प्रवक्ता का रुख कर लेते हैं। जिस तरह से आपने सुना कांग्रेस के प्रवक्ता को कि आप दबाव में तो थे तमाम जातियों के समीकरण साधने को लेकर, भले आपने इसको अब लोकसभा चुनाव से पहले ये आपके लिए एक तरह से कहें कि सभी जातियों के समीकरण बिठाने के लिए आपके लिए एक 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 काफी एज रहेगा, आपको सकारात्मक है आपके लिए, लेकिन आप दबाव में तो थे कि ओबीसी को लेकर, एससी एसटी को लेकर, और वो प्रतिनिधित्व आपने इस मंत्रिमंडल में आपने दिया। कांग्रेस का हालांकि कहना है कि हमारा ये मुद्दा उठाया हुआ था, अब ये कहीं ना कहीं रिफ्लेक्शन BJP को उनके मंत्रिमंडल में और अन्य पदों पर देखने को मिल रहा है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी किसी तरह के दबाव में नहीं थी। सबसे पहले तो मैं आपको स्पष्ट कर देना चाहता हूं।
हम्म।
दूसरा, जो टीम राजस्थान बनी है भजन लाल जी के नेतृत्व में, जिसके जिम्मे आने वाले पांच साल तक रा-, राजस्थान के विकास का रथ है, उसका पहिया तेजी से घूमेगा।
जी,
मैं तमाम मंत्रिमंडल के जो सदस्य चुने गए हैं उनको बधाई देता हूं। और जिस तरह की बात हमारे मित्र कांग्रेस के प्रवक्ता कर रहे हैं, इनको तो आज स्वागत करना चाहिए था कि जो नई टीम बनी है।
नहीं, स्वागत उन्होंने किया, बधाई तो आपको दी है उन्होंने।
रही बात रही बात रही बात ओबीसी की, तो देश को ओबीसी प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टी ने दिया है। भाजपा ही वो पार्टी है जो ओबीसी का सम्मान करती है।
हम्म।
नरेंद्र मोदी के रूप में हमने देश को ओबीसी प्राइम मिनिस्टर दिया है, महिला राष्ट्रपति हमने दी है द्रौपदी मुर्मू के रूप में, और तमाम वर्गों को साथ में जोड़ते हुए सबका साथ सबका विकास, इस वादे के साथ जो गारंटी चुनाव से पहले नरेंद्र मोदी जी ने दी थी, उन तमाम गारंटियों पे जो काम शुरू करने की बात थी वो मंत्रिमंडल के गठन से पहले ही भजन लाल जी ने शुरू कर दी थी।
जी, हम्म। जी।
अभी आपने ही जैसे बताया कि साढ़े चार सौ रुपए में सिलेंडर की बात थी, तो उन्होंने उस पे अमेंडमेंट उसको उसमें ले आए।
जी। हम्म।
पेपर लीक हो चाहे गैंगस्टर हो, इन सब के खिलाफ जो बात हमने चुनावी वादे में मोदी की गारंटी के रूप में कही थी।
नहीं ले आए निश्चित रूप से जो 10 ओबीसी चेहरे आज दिखे हैं वो भी कोई संयोग तो है नहीं। लौटेंगे आपके पास, श्याम जी का भी रुख कर लेते हैं। श्याम जी भी हमारे साथ मौजूद रहे हैं हमेशा से, चाहे चुनाव में हो, चुनाव के नतीजों के बाद हो और फिर मंत्रिमंडल को लेकर हो। श्याम जी, वही चीज BJP ने फिर से तमाम कयासों के विपरीत एक चौंकाने वाला कदम, वो चेहरे जिन पर कुछ चेहरे हालांकि जिन पर चर्चाएं थी, किरोड़ी लाल मीणा बड़ा ऑब्वियस नाम लग रहे थे और राज्यवर्धन राठौड़ का भी नाम था ही क्योंकि सांसद से विधायक बने, हालांकि बाबा बालकनाथ इस श्रेणी में नहीं रखे गए, मंत्री नहीं बनाया उनको, लेकिन जो भी बड़े नाम सामने आए हैं, मतलब 25 में से पूरी कैबिनेट या फिर पूरा मंत्रिपरिषद देखें तो मेजॉरिटी तो 80 फीसदी नब्बे फीसदी बताएं तो फर्स्ट टाइमर है।
नया नेतृत्व, आप ऑडियो अनम्यूट कर लीजिएगा श्याम जी।
देखिए मनीष जी, पहले बार जीतने वाले तो ज्यादा नहीं है, चार ऐसे हैं जो पहली बार जीत के आए हैं।
नहीं, मंत्रियों की बात कर रहे हैं श्याम जी, मंत्रियों की, मंत्रियों की जो पहली बार मंत्री बनेंगे।
बाकी पार्लियामेंट के मेंबर रहे हैं या, या पार्लियामेंट का मेंबर रहने के बाद अगर विधायक नहीं, पार्लियामेंट मेंबर बनने के बाद विधायक बनता है तो पहली बार नहीं हुआ ना।
हम्म
और बहुत सारी चीजें हैं उनको देखिएगा, मैं देख रहा था कि देखिएगा ये जो मंत्रिमंडल बनाया है निश्चित रूप से देखिए जातिगत आधार तो माना है इन्होंने।
हाँ।
और देखिए आपने सही कहा, ओबीसी के दस ओबीसी बना दिए और देखिए एक मंत्री तो ऐसा बना दिया जो कि चुनाव लड़ रहा है और चुनाव में पांच तारीख को वोटिंग होनी है, उनको मंत्री बना करके जीतने का सुनिश्चित कर लिया कि हम तो वहां जीतेंगे, हारेंगे तो नहीं, जीतने के लिए मंत्री बनाया।
हम्म अकेले चार ही जाट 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 जाति से ही अकेले चार हैं सबसे ज्यादा। हम्म हाँ।
अब नैतिकता के आधार पर कहा जाता है कि भाई ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन क्योंकि संविधान में ऐसा रोक नहीं है इसलिए आप बना सकते हो, बना दिया आपने।
बिल्कुल।
लेकिन देखिएगा जिस प्रकार से देखिए जिसके ऊपर आरोप थे, अब देखिए कालीचरण सराफ के ऊपर आरोप थे पहले, या सिंघवी के ऊपर आरोप थे, ऐसे लोगों को मंत्री नहीं बनाया है, तो इसका मतलब BJP ये संदेश देना चाहती है कि हम ऐसे लोगों को नहीं चाहते।
बिल्कुल।
वो वसुंधरा जी के समर्थक भी माने जाते हैं, लेकिन उनके ऊपर आरोप जो थे इसलिए उनको रोकने का प्रयास किया गया।
जी।
खींवसर को बनाया है उन्होंने, मंत्री बना करके खींवसर को बनाने का प्रयास किया, वो अच्छी छवि का व्यक्ति था, हमने बना दिया उसको।
जी।
तो ये देखिए छवि के रूप में, और देखिएगा जिस प्रकार से देखिए मैंने पहले भी कहा था कि दस संभाग आते हैं, संभाग में से लिए जाना संभव है।
हम्म। हम्म।
जयपुर को इस बार भरपूर मिला और जयपुर ने क्योंकि जीत के भी अच्छा दिया है तो इसलिए जयपुर को मिला भी है। तो मैं कह सकता हूँ जिस प्रकार से कि क्या, अब देखिए जो आप कह रहे थे ना कि दिल्ली में बैठे हुए लोग, जो कौन लोग, देखिएगा ओम ओम माथुर का व्यक्ति कैबिनेट मिनिस्टर बना है, ओम बिरला के कैबिनेट का और वैसे दो मंत्री बने हैं उनके।
हम्म। हम्म। जी।
और यदि बात करें भूपेंद्र यादव का, ये बात करें या आप अर्जुन लाल मेघवाल की बात करें, इन सब व्यक्तियों के और या आप उपराष्ट्रपति की, सबके व्यक्तियों के मंत्री बन के दिखाई दिए हैं। और क्योंकि देखिएगा चुनाव इनको 2024 में जीतना है और लोकसभा का चुनाव में हर जाति को अगर नहीं देते नेतृत्व तो फिर आगे कैसे जीत पाते।
निश्चित रूप से। हम्म।
इसलिए देखिएगा वो सब चीजें दी है जिससे कि देखिए भजनलाल को दिक्कत भी नहीं आएगी, कुछ सीनियर भी दे दिए उनको जिससे कि काम भी चलाओ।
जी।
और प्रशासनिक दृष्टि से या संसदीय कार्य में जो जोगाराम पटेल है, अच्छा संसदीय कार्य को जानते हैं। देखिए आप देखिएगा अगर आप बात करें कि राज्यवर्धन सिंह दिल्ली में भी काम करके आए हैं और आप जयपुर में काम करेंगे तो वो दिल्ली की पेटेंट को ला करके यहाँ भी काम करने का प्रयास करेंगे। तो ऐसा नहीं कि हमारे पास लोग अच्छे लोग जीत के आए, पढ़े लिखे लोग जीत के आए, तो अगर पहली बार भी जीत के आए और ठीक लोग जीत के आए तो छवि ठीक होगी तो काम अच्छा होगा।
जी। हम्म।
आप दस बार जीत के आ जाओ, आठ बार जीत के आ जाओ, अगर छवि खराब है तो मंत्रिमंडल में जो छाप नहीं दे पाओगे और फिर मुख्यमंत्री कहोगे कि आपको काम नहीं आता, इस प्रकार से काम कीजिए।
हम्म।
तो इससे बचने के लिए जिस प्रकार से मंत्रिमंडल दिया है, देखिए वैश्य भी एक आ गया, माली भी एक आ गया, धाकड़ भी एक आ गया, देवासी भी एक आ गया, बिश्नोई भी एक आ गया, कुमावत भी एक आ गया और देखिएगा रावत भी एक आ गया।
हम्म।
राजपूत, ब्राह्मण वगैरह सारे आए हैं, जो जो आप राजपूत तीन बन गए, जाट चार बन गए, तो ये सब कॉम्बिनेशन करके जो मैंने पहले भी कहा था कि बिना राजनीतिक परिप्रेक्ष्य में कोई भी व्यक्ति सफल नहीं हो सकता।
पटेल भी है उसमें जी, पटेल भी है हाँ।
तो देखिए यहाँ तो प्रधानमंत्री हमारे प्रभारी थे और प्रहलाद जोशी जो कि एक एक चीज को देख रहे थे बारीकी से, तो मंत्रिमंडल में अच्छे लोगों का लाना ठीक है।
हम्म। हम्म।
अब आप ये क्या, भले एक बात सही है कि आपको करणपुर, श्री करणपुर वाले को मंत्रिमंडल का नैतिकता तो ये कहती है कि उनको नहीं बनाया जाए, अब बना दिया ठीक है, क्योंकि आप तो चुनाव, और जो कांग्रेस बार बार आरोप भी लगा रही है कि हम तो वहां जा रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट जाएंगे या वहां जा रहे हैं चुनाव आयोग, अब जो भी करें ठीक है, लेकिन ये मंत्रिमंडल ठीक ठाक बना है और मैं मान के चलता हूँ कामकाज ठीक ठाक करेगा तो निश्चित रूप से अगर पैसा केंद्र हमको पर्याप्त मात्रा में देता रहेगा तो हम ठीक रूप से काम कर पाएंगे।
हम्म। नहीं, अब राजनीति में किसी नैतिकता शुचिता की तो बात करना भी बड़ा बेमानी है, सब सिद्धांतों से समझौते हो ही रहे हैं। हम्म। जी।
और अब आरोप प्रत्यारोप कांग्रेस कम लगा पाएगी कि भाई भ्रष्ट लोगों को तो नहीं लिया इन्होंने, ये तो कहा के बता दिया कि हाँ हम ठीक ठाक थे।
हम्म। नहीं, और बड़ा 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 जो आरोप कांग्रेस का था श्याम जी, वो भी जी।
और वसुंधरा जी आज नहीं थी मौजूद, आज भी आज वसुंधरा जी आशीर्वाद देने वहां तो गई थी मुख्यमंत्री को जब से बैठ रहे, आज क्यों नहीं आई वसुंधरा जी मुझे नहीं पता, ये तो सुरेंद्र जी को पता होगा।
हाँ। नहीं, वसुंधरा राजे के तो चेहरों को आज लग रहा है कि एक तरह से उन, उनके कैंप को तो दूर ही कर दिया है, वसुंधरा राजे के कैंप को तो मंत्रिमंडल के जरिए दूरी कर दिया। और जो बात आप कांग्रेस के आरोपी की कर रहे थे, निश्चित रूप से आ, उसको तो ना सिर्फ श्री करणपुर सीट को लेकर बल्कि लोकसभा के परिप्रेक्ष्य में भी देखें श्याम जी, तो हर जाति और हर वर्ग और हर क्षेत्र, मतलब एकदम नए साल पे नई सरकार, नया नेतृत्व और नए समीकरण, पूरी तरह से वो 25 सांसदों की जो हैट्रिक लगाने की कवायद है उसको पूरा करती दिख रही है BJP.
देखिए मनीष जी, वो तो चुनाव जीतना मकसद ही मोदी जी का यही है कि हम 25 से 25 कैसे जीते, अब हमको क्या करना पड़े, चाहे देखिए अब गंगानगर की सीट भी जीत लेंगे और हम विधानसभा की तो जीतेंगे वो तो दिक्कत नहीं है, लेकिन हम, हम लोकसभा की सीट भी जीत लेंगे इस बहाने।
हम्म। जी।
तो सारी चीजों को जीतने के लिए ही तो सारी चीज हो रही है।
हम्म।
इसलिए देखिएगा अब तो यहाँ पर पेटेंट जिस प्रकार का चलना है, अब लोगों की कम चलेगी, केंद्र की ज्यादा चलेगी और केंद्र करेगा वही होगा सब कुछ। ये बात सही है कि मुख्यमंत्री जी चाहे भले हाँ कामकाज करने में पैसा तो केंद्र ही देगा, आपके पास पैसा है नहीं। अब देखिए जो निर्णय करने साढ़े चार सौ का सिलेंडर को कर दिया, और आप देखिएगा पेट्रोल डीजल के भाव पहली जब कैबिनेट होगी, जब देखिए मंगलवार को या बुधवार को जब भी कैबिनेट होगी, ये आपके सामने डिसीजन सामने आ जाएगा।
हम्म। जी।
तो ये है बात ठीक है, अच्छे लोगों को ला करके अगर काम करने का तरीका सिखाया जाता है, थोड़ा पहली विधानसभा के सत्र में दिक्कत आएगी, फिर बाद में तो परफेक्ट हो जाता है आदमी।
जी। हम्म।
ऐसा नहीं कि वो जो काम नहीं अधिकारी काम करके देते हैं वो तो केवल सामने ला के रखते हैं।
हाँ, और ये ये वो चेहरे भी ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा इन्होंने विधानसभा का अनुभव नहीं है, चाहे मंजू बागमार हो, चाहे फिर गोदारा हो, ये और सुरेश रावत हो, ये सब वो चेहरे हैं जो विधानसभा में मौजूद रहे हैं और किसी ने ओटाराम देवासी हो या फिर सुरेंद्र पाल टीटी हो, मदन दिलावर हो, ये सब चेहरे पहले विधानसभा में रहे हैं, मंत्री पद इन्होंने संभाला है, तो इन पर निगाहें होंगी। निश्चित रूप से एक मिश्रण भी है कि फर्स्ट टाइमर चाहे संजय शर्मा जैसे चेहरों को जगह दी गई है कि आप पहली बार आए हैं और मतलब पहली बार मतलब आप आपको मंत्री पद दिया गया उस ढंग से। अब अब जब खुद मुख्यमंत्री पहली बार ही विधायक बनते सीधे मुख्यमंत्री बने, तो निश्चित रूप से एक बड़ा मैसेजिंग तो है कि बड़ी जिम्मेदारी आपको सौंपी जा रही है। सपोर्ट जरूर केंद्र से रहेगा, लेकिन भरोसा है और उसको अब खरा उतरने की इनकी इनकी परीक्षा होगी। रमेश ठाकुर भी जुड़ेंगे, कोशिश हम उनसे कर रहे हैं, हालांकि श्याम सुंदर शर्मा हमारे साथ पहले मौजूद थे। प्रतीक, आपके पास आते हैं, जिस तरह से आपने बताया कि भाई आपको पहली कैबिनेट की बैठक होगी, आपने सरकार अपनी सरकार का हवाला दिया, 2018 में कांग्रेस की सरकार बनी थी, अब जो सरकार बनी है क्या आपको बड़ी उम्मीदें, क्योंकि बतौर विपक्ष तो निश्चित रूप से विधायक आपके भी मौजूद होंगे विधानसभा में, आपको भी प्रतिनिधित्व आपका भी है, आप क्या मानते हैं क्या बड़ी प्राथमिकताएं होनी चाहिए नई सरकार के लिए राजस्थान में?
देखिए, सबसे पहले तो जो सबसे ज्यादा जरूरी चीजें हैं कि सरकार किसी की भी हो, जो योजनाएं राजस्थान की जनता के लिए लाभान्वित करने वाली थी कम से कम वो कंटिन्यू रहे। इस तरीके से माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी कहा था कि कांग्रेस की जो योजनाएं जनता को लाभान्वित करती है उन्हें निरंतर रूप से रखा जाएगा।
जी।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी इस बात का हवाला दिया, लेकिन जब हम धरातल पर देख रहे हैं तो वो उन योजनाओं को एक तरह से न्यूट्रल रहकर बंद कर दिया गया है। भी बार बार हम साढ़े चार सौ रुपए सिलेंडर की बात कर रहे थे मनीष जी, धरातल पर अगर आप जाकर देखेंगे तो ये वही लोग एलिजिबल है उज्ज्वला योजना में कनेक्शन लेने के लिए जिनका 2011 की जनगणना के अंदर नाम आया था और पिछले 10 साल में 2021 में जनगणना होनी थी, पिछले 10 साल में जो लोग बिलो पॉवर्टी लाइन के अंदर आए या जो लोग नई खाद्य सुरक्षा योजना से जुड़े उन लोगों को उज्ज्वला का और आयुष्मान का लाभ।
हम्म। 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 नहीं, वो तो वो जो सत्तर लाख लोग, सत्तर लाख महिलाओं को उज्ज्वला योजना के तहत जिनको आप दे रहे थे उनको अब इन्होंने देना शुरू कर दिया। आप 500 में दे रहे थे, आपसे भी सस्ता सिलेंडर दे रहे हैं।
नहीं मनीष जी, नहीं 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 मनीष जी, दोनों चीजों में अंतर है। हमने कहा कि यदि हमारी सरकार आती है तो 1.5 करोड़ महिलाओं को, संपूर्ण परिवार को हम उज्ज्वला योजना के अलग भी
हाँ। नहीं, पिछली सरकार में तो आप भी सिर्फ उज्ज्वला और बीपीएल कनेक्शंस में दे रहे थे ना, वो इन्होंने कंटिन्यू किया।
हमने चुनावी, हमने जो मैनिफेस्टो दिया उस मैनिफेस्टो में हमने कहा कि यदि हमारी सरकार आती है तो हम सबको देंगे, लेकिन इसमें अगर आप देखेंगे चिरंजीवी योजना, चिरंजीवी योजना, क्योंकि झूठ बोला ना इन्होंने, इन्होंने उज्ज्वला योजना के अंदर की बातें बताई नहीं।
नहीं, पर जनता ने खारिज कर दिया ना आपका मैनिफेस्टो। नहीं, हम हम खुद चुनाव में थे, हमने खुद कई बार चुनाव में कवरेज की लोगों से पूछा, कांग्रेस बड़े बड़े अनाउंसमेंट कर रही है, लोगों ने कहा कि कांग्रेस सिर्फ वादे कर रही है, चुनावी वादे हैं, उसके बाद में कुछ लागू होगा नहीं होगा चुनाव जीतने के बाद। आप पर भरोसा नहीं जताया निश्चित रूप से आ, आ, लोगों ने।
नहीं, ऐसा नहीं कहा जा सकता। देखिए, ऐसा नहीं कहा जा सकता कि भरोसा नहीं जताया।
नहीं, तभी तो आप विपक्ष में बैठे, वरना अगर आप इतनी बड़ी योजनाएं थी, आप डेढ़ करोड़ लोगों को साढ़े चार सौ में, चार सौ रुपए में इनफैक्ट आप सिलेंडर देने वाले थे, तो जनता ने तो खारिज कर दिया, जनता को नहीं जमा आपकी।
सत्तर सीटें, सत्तर सीटें देखिए, सत्तर सीटें सत्तर सीटें लाना और 19 के आसपास सीटें जो मात्र 2000 के कम अंतराल से हारना, ये नहीं कहा जा सकता कि जनता ने कि जनता ने खारिज कर दिया।
हम्म। ये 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 बात ये बात देखिए, ये फ़र्स्ट पास्ट पोस्ट सिस्टम में ये हम लोग ये बात करें, पिछली बार चुनाव BJP आ रही थी, आपसे ज्यादा सीटें थी, तिहत्तर सीटें, तो वो ये नैतिक जीत की मोरल जो विक्ट्री की बातें कांग्रेस करती, ये बिल्कुल अजीबोगरीब स्थिति है।
इट डजंट मीन देखिए
जिसके पास ज्यादा नंबर होते हैं इलेक्शन डेमोक्रेसी में, इलेक्टोरल डेमोक्रेसी में, वही राजा है, उसी के सिर सेहरा बनता है।
नहीं,
सुरेंद्र जी के पास रुख कर लेते हैं।
देखिए मनीष जी, बाय हुक या बाय कुक आप नंबर को ला सकते हैं, जो कि हमने देखा है कि कैसे प्रदेशों में जनता द्वारा दिए गए मैंडेट को भारतीय जनता पार्टी ने उठाकर और सरकारें बनाई है।
हाँ हाँ
लेकिन जनता ने एक विपक्ष के नाते भी हमें भूमिका दी और हम वो सही बातें जनता तक पहुंचाएँगे जो बातें सही तरीके से नहीं पहुँच रही।
ठीक है, ठीक है, हाँ, तो आपकी जिम्मेदारी भी बनती है भरत, बिल्कुल ये ऑपोजिशन का काम भी है।
वही मैं आपको बिल्कुल वही मैं आपको बता रहा हूं।
बिल्कुल, आप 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 हमेशा सवाल खड़े करते रहें, मीडिया का भी काम है, आपका भी काम है, और एक रियलिटी चेक सरकार का रहना ही चाहिए। सुरेंद्र जी आपके पास लौटते हैं। जिस तरह से कांग्रेस भी कह रही है कि अब देखने वाली बात ये होगी कि जो आपके तो ध्यान में 2024 का लोकसभा चुनाव भी है, लेकिन जनता के निगाह में तो पांच साल हैं पूरे, कि वो जो योजनाएं थी कांग्रेस की वो धीरे धीरे कहीं ना कहीं उन पर बड़े सवाल खड़े होने लगे, तलवार लटक रही चिरंजीवी को तो खास तौर पर। अब निजी अस्पतालों का हाल देख लीजिए, खबरें आप भी पढ़ रहे होंगे, अब लोगों को इलाज नहीं मिल रहा है, अब गई तब गई जैसा हाल है कि भाई ये योजना 25 लाख भूल जाइए, अब निजी अस्पताल दे नहीं रहे हैं, इनके शासनकाल में मिल रहा था, आप उसको आयुष्मान करके लेके आ रहे हैं, बाकी और दूसरी योजनाओं पर भी आपने लगाम लगाना शुरू कर दिया है। अब देखने वाली बात ये होगी नए साल में कि वो पुरानी योजनाएं चलेंगी या फिर नई योजनाएं, ये नाम बदलना तो आपने शुरू कर दिया है।
मुख्यमंत्री जी स्पष्ट कर चुके हैं और उससे पहले प्रधानमंत्री जी भी इस बात को बहुत स्पष्ट कर चुके हैं कि कोई भी ऐसी योजना बंद नहीं की जाएगी जिसका लाभ राजस्थान की जनता को मिल रहा है।
जी हम्म
लेकिन जो राजस्थान की आर्थिक स्थिति का भट्टा बिठा दिया है,
नहीं, चिरंजीवी का जिक्र कर लीजिए, चिरंजीवी का लाभ मिल नहीं रहा है लोगों को, परेशानी हो रही है, अखबारों में रोज खबरें छप रही है, हम टीवी पे भी कवर कर रहे हैं।
मुख्यमंत्री जी ने दो दिन पहले बहुत स्पष्ट किया है, खुद एसएमएस गए थे, योजना चालू रहेगी, जो भी खामियां हैं उन खामियों को दूर करेंगे।
हम्म
लेकिन इससे बड़ा चैलेंज जो मनीष जी मैं आपको बता रहा हूं, तीस हजार करोड़ रुपए के बिल ट्रेजरी में अटके हुए थे इनके समय में, और दस हजार करोड़ रुपए के बिल हैं जो ट्रेजरी में आने हैं, जो पिछले छह आठ महीने से लोक लुभावन योजनाओं के नाम पर कैसे न कैसे करके सत्ता में इनकी वापसी हो जाए, इस तरह से जो राजस्थान का वित्तीय अनुशासन इन्होंने खत्म कर दिया, जो हालात राजस्थान की बना के रख दी, वो किसी से छुपी हुई नहीं है।
हम्म हम्म
निश्चित रूप से इस नई सरकार के सामने ये जो इकोनॉमिक चैलेंज एक बड़ा चैलेंज है, लेकिन फिर भी हम भरोसा दिला रहे हैं कि तमाम चैलेंजेस से निपटते हुए वो सारी जन कल्याणकारी योजनाएं लागू रहेंगी जिनका लाभ राजस्थान के लोगों को वास्तव में मिलना चाहिए।
हाँ, क्या आप सबसे बड़ा लाभ क्या मिलेगा?
इनके राज में
अब आप आप आज NDTV के मंच पर हैं, नया साल शुरू होने वाला है, आप ही थोड़ा बता दीजिए दर्शकों के लिए, दर्शकों को बड़ी उम्मीदें हैं आपसे, और सबसे ज्यादा उम्मीदें पेट्रोल डीजल पर वैट कम करने को लेकर जो खुद प्रधानमंत्री उठा उठा रहे थे, पूरा BJP का नेतृत्व उठा रहा था, आपने उज्ज्वला में तो राहत दे दी है, अब बाकी जनता का क्या होगा? जो सत्तर लाख को तो दिया है आपने, बाकी जो सात करोड़ तीस लाख लोग हैं वो भी बड़ी आशा आशा से आपको देख रहे हैं कि पहली कैबिनेट की बैठक में नए साल पे सस्ता पेट्रोल डीजल आप अनाउंस कर देंगे।
देखिए, जो भी मोदी की जो, जो भी मोदी की गारंटी निश्चित रूप से निश्चित रूप से जो तमाम उम्मीदें लेके राजस्थान के लोगों ने BJP को मैंडेट दिया है 115 सीट का, उन सारी उम्मीदों पे हम लोग खरा उतरेंगे।
हम्म।
जो भी गारंटी मोदी ने चुनाव के दौरान दी है उन तमाम गारंटियों पे काम शुरू हो गया है।
ठीक है, ठीक है। हम्म।
और आपने देखा पिछले पंद्रह दिनों में, पंद्रह दिन में हमने गैस सिलेंडर को साढ़े चार सौ रुपए में देने की बात की थी, वो लागू हो गया है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो वो गारंटी पीएम तो कह रहे हैं, अब देखने वाली बात यही होगी वो गारंटी। हम्म।
गैंगस्टर के खिलाफ एंटी टास्क फोर्स बन गई है। पेपर लीक का जो अपराध कांग्रेस की सरकार ने जो पाप राजस्थान के नौजवानों के साथ किया, उनको कड़ी से कड़ी सजा मिले, इसके खिलाफ टास्क फोर्स बन चुकी है और वो अपना काम शुरू कर चुकी है।
जनता आर्थिक राहत भी आपसे चाहेगी सुरेंद्र जी, जनता आर्थिक राहत, ठीक है।
राजस्थान के चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी उसकी मॉनिटरिंग करेंगे।
अब आखिरी कमेंट श्याम सुंदर शर्मा जी का लेते हैं। श्याम जी, नई कैबिनेट बन गई है, पूरा जातिगत आधार पर ध्यान रखा गया है, नए चेहरे हैं जो पहली बार मंत्रिमंडल की कमान संभालेंगे, हालांकि विधायक बनकर आते रहे, विधानसभा का जरूर अनुभव है, मंत्रालय का अनुभव जो बीस लोग हैं वो पहली बार अनुभव करेंगे। आपको क्या लगता है इस पूरे सम्मिश्रण से, अगर एक होलिस्टिक अप्रोच से इस मंत्रिमंडल को देखा जाए, किस तरह पहले की सरकारों से अलग है, खासतौर पर BJP की सरकारों से? 2018 का भी मुझे याद है तेईस मंत्री इन्होंने शपथ ली थी, इस बार कुल मिलाकर 25 मंत्री हैं, 22 मंत्रियों ने इस बार शपथ ली है। अभी आपको कैसा लग रहा है, क्या उम्मीदें हैं आपको, क्योंकि आप भी राजस्थान के मतदाता और राजस्थान वासी तो आप हैं ही, क्या उम्मीद इस सरकार से आप रखते हैं आप, क्योंकि साल भी नया शुरू होने वाला है, नई उम्मीदें होंगी। अनम्यूट कर लीजिएगा श्याम जी ऑडियो को प्लीज।
आवाज आ रही है?
जी जी।
देखिए मनीष जी, मंत्रिमंडल तो ठीक बना है, चाहे पहली बार मंत्री बना है उसकी चिंता छोड़ देनी चाहिए। मंत्रालय का काम संभालेंगे तो आ जाएगा, लेकिन पहली बार जो कैबिनेट की बैठक होगी उसमें निश्चित रूप से दो तीन चीजें देखिए लाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि राज्यपाल का अभिभाषण पेश होना है विधानसभा में उन्नीस तारीख को, तो राज्यपाल के अभिभाषण में ईस्टर्न कैनाल वाला जो मुद्दा जो उलझा हुआ था, अभी आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले दिल्ली में बैठक हुई थी और उस बैठक में तय हो गया कि हम मध्य प्रदेश से मिलकर के एक एमओयू चेंज हो जाएगा और वो नए सिरे से कह करके वो राष्ट्रीय स्तर की योजना देकर के
हम्म। जी। हम्म। जी। कोई एक बड़ा फैसला श्याम जी, समय कम है, कोई एक बड़ा फैसला जो पहली में जनता के लिए राहत भरा होना चाहिए, कोई एक बड़ा फैसला जो आप अपेक्षा रखते हैं।
एक, एक, एक तो ये हो गया, दूसरा पेट्रोल डीजल के में निश्चित तौर पे ये छूट दे देंगे, ये मान के चलिएगा, और साढ़े चार सौ का सरेंडर कर दिया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, वही वही उस पर निगाह होगी।
अब देखिए, देखिए कांग्रेस एक आरोप लगा रही थी कि पांच हजार को क्यों हटा दिया, पचास हजार की भर्ती क्यों नहीं की। तो देखिए आप अशोक गहलोत अपने प्रचार प्रसार करते थे, अब वो कह रहे थे हम BJP वाला प्रचार प्रसार कर देंगे, राजीव गांधी का हम नाम नहीं चलेगा, महात्मा गांधी का नाम तो फिर भी मान लेते, लेकिन कोर्ट ने ही पट्टी रोक दी थी।
जी जी। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। ठीक है, ठीक है। BJP BJP हालांकि अपने अलग ढंग से प्रचार करती है। अब बहुत बहुत शुक्रिया श्याम जी, आप समय थोड़ा कम है, आपका भी मेघवाल साहब आपका भी शुक्रिया, डॉक्टर सुरेंद्र जी आपका भी बहुत शुक्रिया। तो फिलहाल बस इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहें NDTV Rajasthan के साथ। नमस्कार।